हलो फ्रेंड्स, मैंसेल भी चंदन कुमार सिंग, ये फ्लूइड मैकनिक्स का 28 पार्ट है लास्ट क्लास में हम लोग 464 तक कर चुके थे, नेक्स कोशन है 465 कहा रहा है टू पाइपलाइन्स, एड डिफेरेंट प्रेशर पी ए ए और पी बी अगर यहां से इस पाइपलाइन को देखें, तो हमको जो दिखेगा वो गोल दिखेगा तो यह जो है, गोल जो दिख रहा है, यह एक पाइपलाइन है और दूसरा पाइपलाइन यह है इस pipeline में जो fluid flow कर रहा है उसका specific gravity S1 है इसमें भी जो flow कर रहा है जो liquid उसका specific gravity S1 है यहां का pressure PA है और यहां का pressure PB है तो आप से पूछ रहा है PA minus PB कितना होगा इस दोनों pipelines के थुरू एक pipeline में यहां पर छेद करके यहां से देखेंगे तुमको ऐसा दिखेगा यहां से कहीं से एक liquid निकल के जा रहा है यह जो black color का है यह mercury है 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 specific gravity उसका जो है है जी का वह स्टू है कि इसका specific gravity S2 है यहां से लेकर कि यहां तक के हाइट को हम हाइच बोल रहे है यह हाइट जो है वह हाइच टू है और यह जो हाइट है यहां से लेकर के सेंटर तक वह है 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 तो आप से पीए माइनस पीबी पूछ रहा है तो आप इसके लिए क्लिए क्लिए क्या अब मर्करी का specific gravity S2 यूज कर रहे है तो हम यह जानता है कि प्रेशर जो है वर्डिकल डारेक्शन में जैसे हम उपर जाते हैं वैसे वैसे प्रेशर घड़ता है और जैसे हम नीचे आते हैं तो प्रेशर बढ़ता है लेकिन प्रेशर किसी horizontal plane में प्रेशर सेम होता है यहां पर एक horizontal plane हम consider कर रहे है यह horizontal plane हम consider कर रहे है तो प्रेशर अड़ प्रेशर अड़ प्रेशर की होगा क्या तो पहले यहां का pressure कितना है PA है तो PA लिख दिए उसके बाद हम इतना height तक है क्योंकि H1 height हमको दिया हुआ है तो यहाँ पर कौन से liquid है तो यहाँ पर वही liquid है जिसका specific gravity 1 था H1 तो हम लिखेंगे rho 1 G यहाँ से यहाँ तक H1 और वही liquid है throughout तो हम कह सकते है H1 फिर यहाँ से यहाँ तक H2 यहाँ से यहाँ तक H2 फिर यहाँ से यहाँ तक H3 H3 तो H1 plus H2 plus H3 minus H3 minus H2 इतना हमको दिखा pressure at the point P तो हम pressure at the point P लिख रहे हैं pressure at the point A minus जैसे उपर बढ़ रहा है तो minus rho G H1 rho 1 G H1 plus H2 plus H3 पूरा यहाँ तक फिर उसके बढ़ नीचे बढ़ रहे हैं तो plus में फिर नीचे बढ़ रहे हैं तो plus में rho 1 G H3 plus H2 H3 plus H2 यह pressure at the point P मिल गया अब नो हमको चाहिए pressure at the point Q तो pressure at the point Q क्या होगा तो pressure at the point Q होगा इस point में pressure क्या होगा यहाँ पर चुकि pressure at the point B है तो P B plus यहाँ पर वही है rho 1 rho 1 ही S1 ही है तो plus rho 1 G H3 plus यहाँ से यहाँ तक plus rho M mercury है G है H2 है तो यह चीज के बढ़ाबर होगा P plus rho 1 G H3 plus rho M G H2 यह को थोड़ा से और आगे solve करते हैं तो हम इसको थोड़ा cancel out कर ले तो rho 1 G H1 rho 1 G H1 plus rho 1 G H2 plus rho 1 G H3 यह तिनों अंदर multiply कर दिए फिर क्या कि यह rho 1 G H3 plus rho 1 G H2 is equal to P B plus rho 1 G H3 P B plus rho 1 G H3 plus rho of mercury G H2 तो यहाँ से जो equal होगा इसको cancel out कर लेते हैं यह यह cancel out होगा H2 वाला term इसके साथ cancel होगा और H3 वाला term इसके साथ cancel होगा मत्तों यह 4 हो cancel हो जाएगा तो finally P A minus P B is equal to this much मेरे को मिला तो अगर हम specific gravity के form में rho G को लिखना चाहें तो specific gravity होता क्या है specific gravity होता है rho G specific weight of liquid skinny by rho G specific weight of water तो rho G of liquid के जगा पर specific gravity into rho G of water पुट कर दे तो specific gravity rho G rho 1 G के जगा पर S1 हम पुट किए into rho G of water similarly rho 1 G के जगा S1 into rho G of water पुट किए similarly mercury के जगा पर rho M G के जगा S2 into rho G of water पुट किए पुट करने के बाद row g of water को एक side लेके चले गए इस term को उठा करके हम left hand side लेके आगए तो जो ही मिला हमको head को formative में मिला वो head को formative में केतना मिला s1 h1 plus s2 h2 s2 h2 यह s2 h2 plus h1 h3 plus s1 h3 यह हमको total मिला यह जो option है यह option आपका option number d option number d next कह रहा है इने rough turbulent flow इने pipe pipe में कैसा flow है? rough है rough pipe है और turbulent flow हो रहा है तो friction factor जो होगा वो किस पर depend करेगा? friction factor किस पर depend करता है rough के किश में तो यहाँ पर choice of friction factor for smooth pipe smooth pipe के के केस में अभी laminar flow अगर हो तो friction factor होता है 64 by Reynolds number फोर turbulent flow हो तो friction factor होता है 0.3164 by Reynolds number to the power 0.25 यह friction factor जो turbulent के के केस में जो यूज किया blasius दिया था equation यह दिया था लेकिन यह वही pipe अगर rough हो अगर वही pipe rough हो तो rough हो तो दो बात पर depend करता है Reynolds number पर भी depend करता है और दूसरा friction factor पर roughness पर भी depend करता है the empirical formula and the diagram to determine the friction factor depending upon their roughness and Reynolds number वो दो बात पर depend करता है relative roughness पर और Reynolds number पर जबकि यहां पर अगर turbulent flow के बात बात करें smooth pipe के लिए तो उसके लिए सिर्प उसिर्फ रिनॉट नबर पर depend करता है लेकिन वही चीज़ अगर rough pipe के लिए हो और turbulent flow हो तो वो दो बात पर depend करता है relative roughness और relative roughness और इनॉट नबर पर तो for rough pipe in turbulent flow moody diagram can be used to obtain the friction factor moody diagram use करते हैं हम लोग friction factor निकालने के लिए अब turbulent portion of moody chart can be represented by Colebrook formula यह Colebrook का formula है यह empirical relationship है इस relationship के आधार पर हम लोग friction factor small f निकालते हैं तो small f का formula यह है इस चीज़ को अगर diagram के रूप में अगर हम देखें तो diagram मेरे को इस तरह का दिखता है यहाँ पर small e जो है यह roughness height है जिसको roughness height rough है कितना height है वो इसको small e से represent करता है और deep is the diameter of the pipe pipe का diameter जो है pipe का diameter है यह roughness अंदर का relative roughness का height और pipe का diameter जो है वो d है तो e by d जो है e by d वो relative roughness इसको कहते हैं हम लोग फोर smooth pipe के लिए e by d का value है वो 0 होता है लेकिन जैसे जैसे आप e by d का value बढ़ेंगे जैसे इस direction में आप बढ़ रहे हैं e by d का value बढ़ रहा है मतलब वो rough pipe के लिए बात कर रहा है अगर smooth pipe हो तो laminar flow laminar flow हो smooth pipe में तो वो सिर्फ वसी रिनॉट्स नमबर पर रहीं का बात करें आप किसी particular point का बात कीजिए तो friction factor जो है वो friction factor दो बात पर depend करता है कि रिनॉट्स नमबर पर और दूसरा relative roughness पर तो roughness कितना ज्यादा है अगर मानलों इस turbulent हम बात करें तो और particular roughness का बात करें यह e by d is equal to 0.03 तो इसमें friction factor आपका यह होगा आपका यह friction factor होगा एक particular रिनॉट्स नमबर पर हम चलें और वो graph को जहां cut out करेंगा तो आपको हम friction factor दे देगा यह graph को हम बोलते हैं moody diagram इसको नाम है moody diagram और यह जो formula based house formula को बोलते हैं इस relationship को याद रखने के जोगत नहीं है आपको आप उसी याद रखना है कि जो friction factor है rough pipe के लिए वो relative roughness पे और इनॉट्स नमबर पे दोनों पे depend करता है इनॉट्स नमबर पे और रिलेटिव रफनेस पे depend करता है किस पे depend करता है तो किसमें pipe के diameter पे depend करता है pipe condition and pipe diameter पे depend करता है आपका relative roughness नेक्स्ट है इन टर्बो मसीनरी में एक method इस वो बोलते हैं वो बकिंगम पाई method यह बकिंगम पाई method क्या होता है dimensionless term निकालने के लिए होता है जैसे मानली यह condition आपके पास दे रखा है relevant parameter of volume flow rate density viscosity मतलब कि कोई pipe flow का बात कर रहा है अगर तो pipe में कुछ liquid flow कर रहा है तब वहां कौन-कौन से variable है यह आपको दिमाग से दिमाग से सोचना पड़ेगा सबसे पहले और उनके बीच एक empirical relationship निकालना पड़ेगा एक dimensionless number निकालना पड़ेगा जो कि हमेशा बैलिड होगा किसी भी situation में same pipe flow के लिए तो उसमें यहां पर जो हम variable consider कर रहे हैं वह variable है density, row, discharge, viscosity, bulk modulus, pressure, difference, delta P, power consumption, capital P, rotational speed, omega, and characteristic dimension, अगर characteristic dimension length इसका L है तो वह भी लेना होगा तो इतना सारा variable है मेरे पास तो number of variable, इन variable को आपस में relate करना है with the help of Buckingham pi method, Buckingham pi method से, इसमें question यह पूछ रहा है कि the number of independent pi terms, कितना non-dimensional pi terms निकलेगा, non-dimensional term कितना निकलेगा, कितना non-dimensional term निकलेगा, इस particular situation में, वो आपसे पूछा जा रहा है तो इसके लिए हमको यहां पर यह सबसे पहले variable किनना होगा, कितना variable है तो variable is equal to m, m is equal to number of variable, कितना है यह, तो एक है volume flow rate, एक, density 2, viscosity 3, bulk model 4, pressure difference 5, power consumption 6, rotational speed 7 and characteristic dimension 8 टोटल, टोटल variable जो involved है यहां पर 8 variable involved है, 8 variable involved है, यह number of variable को हम m से denote करते हैं अब इस 8 variable को आपस में relate करने के लिए हमको number of fundamental dimension हमको consider करना होगा, later the fundamental dimension हम 3 consider करते हैं generally, क्योंकि mass, length and time यह 3 fundamental dimension हम लोग consider करते हैं तो this is equal to n, n is equal to fundamental dimension और m is equal to number of variable, तो m minus n जो होगा न, m minus n, 8 minus 5, 8 minus 3, जो बचे का 5 तो number of pi terms हो जो होता है, वो number of variable minus number of fundamental dimension को जो difference होता है, वो होता है number of pi terms तो number of pi terms यहाँ देखने जो मिलेगा, वो number of pi terms, number of pi terms is equal to m minus n, n be the number of variable, n be the number of fundamental dimension m कितना है, यहाँ पर 8 है, और fundamental dimension हम तीन consider करते हैं, तो total क्या मिला हमको 5, तो 5 be the number of pi terms न, वगर इसको हम गौस तो देखे, बगिंगम pi method के बारे में थोड़ा सा, तो बगिंगम pi method में, हम किसी भी situation को analyze करने के लिए brain से, brain से number of variable decide करते हैं, कितना variable हमको consider करना है, चुकि इस question में variable, number of variable दिया हुआ है, और number of variable को हम लोग M से denote करते हैं, ठीक है, next है, number of fundamental dimension, number of fundamental dimension, में कुछ भी है number of consider कर सकते हैं, मानले, generally हम तीन consider करते हैं, M, L, और T, कोई temperature को theta और current को I से denote करता है, situation, ऐसा current flow भी वहां हो रहा हो, और उसको भी हम consider करना हो, तो number of fundamental dimension, हम तीन, चार, पाच कुछ भी consider करते हैं, generally हम लोग 3 ही consider करते हैं, mass length and time, then dimensionless term कितना हो जाएगा, तो dimensionless term हो जाएगा, M minus M, M minus N, M minus N, मेरा, इस case में कितना है, पाच आया, इसको करते कैसे हैं, वो थोड़ा गौर कीजिए, मान लीजिए, ये एक situation है, pipe flow का, pipe flow में generally changing pressure, perient length, velocity, diameter, density and viscosity हम लोग consider करते हैं, जिसमें input ये सारा variable है, ये input कहलाता है, output आपसे पूशा जा रहा है कि कितना change in pressure हुआ वहाँ पर, तो मतलो ये output है, तो input और output, यहाँ पर total 5 variable देखने को हमको मिल रहा है, and choose in repeating variable, इसको solve करने के लिए हमको repeating variable चूज करना पढ़ेगा, और repeating variable हम उतना ही choose करेंगे, जितना number of fundamental dimension होती है, चूँकि fundamental dimension मेरा 3 है, m, l, n, t, mass, length and time, तो repeating variable भी हम 3 ही choose करेंगे, तो इतना input में से, हमको 3 repeating variable choose करना पढ़ेगा, मतलो 4 में से 3 choose करना है हमको, repeating variable के रूप में, तो 4 में से अगर 3 choose करना है, 4C3 को solve करेंगे, मतलब 4 तरीके से choose कर सकते हैं, 4C3 को करेंगे तो factorial 4 upon factorial 4 minus 3 upon factorial 3, 2 is equal to 4, तो हम 4 तरीके choose कर सकते हैं, तो यह हम repeating variable मान लिए choose किए, एक तरीका यह है, एक तरीका यह है, एक तरीका यह है, और एक तरीका यह है, for first time हम लोग अगर काम कर रहे हैं, तो मानले लिजिए हम rho, d और v, यह तीन repeating variable हम चूज़ किये हैं, तो मेरा जो python होगा, वो rho, d, v तो होगा ही होगा, pi 1 में भी rho, क्योंकि दो python इसमें मिलेगा, क्योंकि number of variable कितना है, 5 है, इसमें 5 variable है, और fundamental dimension कितना है, 3 है, तो मेरे पाइटम मिलेगा, एक मिलेगा pi 1 और दूसरा मिलेगा pi 2, तो pi 1 में भी rho, rho, d, v, क्योंकि rho, d, v, हम लोग consider कर रहे हैं, repeating variable का, तो यहाँ भी वो चीज़, यहाँ भी वो चीज़, repeat हो रहा है, बार-बार, अब repeat हो रहा है, repeat होने के अलावा बच किया गया, बच गया delta p by l, तो एक बच गया delta p by l ले लिजे, और एक बच गया आपका mu, तो एक बच बच गया mu ले लिजे, उसको जो repeating variable है, उसके, उसका power हम कुछ भी arbitrary ले लिजे, ये a, b, c, इसमें भी repeating variable का power a, b और c हम लोग consider की, तो यहाँ पर यह साथ दिखा हमको कि दो pipe term possible है, अब हमको क्या करना है, pi 1 के लिए हम लोग को dimension equate करना है, pi 1 निकालना है मान लिजे, तो इसके हमको pi 1 is equal to this much, इसका हमको dimension equate करना है, तो चुकि pi 1 एक dimension less term है, तो इसका कोई dimension नहीं होता है, इसलिए m to the power 0, l to the power 0, t to the power 0, लेख दिए, उसका velocity है, velocity क्या होता है, length upon time, length upon time, velocity, उसका power कितना A है, similarly diameter है, diameter का dimension L होगा, तो उसका power B है, फिर density, density का dimension, जो होगा, m l to the power minus 3 होगा, तो उसके power C होगा, next step pressure upon length pressure upon length का dimension ये होगा उसका power जो कुछ भी नहीं यहाँ पर तो उसका power कुछ भी नहीं देगा उसके बाद हमको करना क्या है कि power को equate करना है दोनों तरफ से power को equate करने के लिए हम क्या करेंगे इसके m का power कितना है 0 है इधर m का power कितना है m का power है M का power is C M का power C और यहाँ पर M का power 1 तो M का power C plus 1 तो M का power केतना मिल गया C plus 1 और इदर M का power केतना मिला 0 power को equate किएगा तो C plus 1 is equal to 0 Similarly, आप L के power जितना भी side है वो सब equal होगा 0 के L to the power 0 के बराबर होगा Similarly, T का power जितना भी है वो t के power 0 के बराबर हो गए, हैंसे 3 equation मिला, हमको 3 variable निकालना है a, b और c, तो वो 3 हो भेलू निकाल लेंगा, और 3 हो भेलू जब निकल जाएगा तो वापस उस equation में, जो pi 1 वाल equation में हम वापस a, b और c का भेलू रख देंगे तो एक pi terms हमको दे देगा, जो pi terms को ये मिला, ये pi terms को अगर ध्यान से देखिएगा तो ये pi terms friction factor हो कहीं न कहीं represent कर रहा है, तो इस तरह से हम pi terms निकालते हैं बकिंग हम pi method से, तो हमको यहाँ पूछा जा रहा है कि कितना number of dimensionless term होगा तो dimensionalless term जो होगा इस particular case में, चुकि 8 variable है और 3 fundamental dimension consider करते हैं, number of pi terms जो होगा, नेक्स्ट है, में पर कुछ number है यहाँ पर, वो उसको सही correct match करना है, ये कौन number क्या है, तो ये number हम already सब कुछ discuss कर चुके हैं, फिर से number को थोड़ा कर देखिएगा, तो क्या होता है, थोड़ा देख लिए एक बार, सबसे पहला था, इनोर्स number, इनोर्स number होता है, inertial force by viscous force, जहाँ viscous force हो, वहाँ इनोर्स number, proud number, inertial force by gravity force, जहाँ gravity force हो, वहाँ proud number, यूलर्स number, pressure force by inertial force, pressure force कहीं दिखता है, तो यूलर्स number हो गया, मैक number, inertial force by elastic force, या compressibility force, तो मैक number, वेबर नमबर, inertial force by surface tension, अगर surface tension कहीं involved हो, तो वेबर नमबर, निक्स है, काउची number, काउची number, इस्वाइर ओप मैक number, इस्ट्रोहल नमबर, local inertial force by convective inertial force, यह कुछ dimensionless number है, जिसके बारे में हम कुछ याद करवाया थे, अब आज यह वापस question में, question क्या पूछता है, देखिए, यूलर्स number, यूलर्स number में क्या था, pressure force, pressure force कहां आ रहा है, 1 में आ रहा है, तो A का 1, A का 1 कहां है, यहां है, प्राउट number किस में आया था, gravity में, तो B का 2 number सीथा दिख रहा है, mac number किस में आया था, तो mac number आया था, आपका elastic force, inertial force by compressibility force, यह elastic force, C का 5 number, C का 5 number भी आ रहा है, D, weber number, surface tension related है, तो D का 4, तो यह आपका सही option है, option number D, next question है, question number 469, कह रहा है, in a pipe flow, the head loss due to friction is 6 meter, head loss due to friction is equal to 6 meter, if the power transmitted through the pipe has to be maximum, power maximum होना चाहिए, then the total head at the inlet of the pipe will be, total head at the inlet of the pipe, कितना होगा, H is equal to, तो हम लास्ट क्लास में देखे थे, कि maximum power के लिए, HF is equal to, H by 3, तो H कितना होगा, तो 3 into HF, HF अगर 6 है, तो H कितना होगा, 3 into 6, मतलब 18, answer 18, अगर इसको इसके बारे में याद नहीं आ रहा है, थोड़ा से देख लिए, क्या होता है, power transmission through the pipe, power transmission through the pipe, मान लिजे कि ये जो है, एक container है, यहाँ से pipe निकल रहा है, pipe से जो liquid जा रहा है, उसका velocity भी है, pipe का length L है, जो head available था inlet to the pipe, वो head available था H, यहाँ पर जो head available है, वो in the form of potential energy के रूप में H available है, तो हम लोग जानते हैं कि weight, weight of water through the pipe per second, जो weight है यहाँ पर, तो weight कितना होता है, तो weight होता है mg, अब mg, मतलब हम rho into q, rho into q पहले से जानते है, mass flow rate होता है, into अगर g कर दें, तो rho into q into g कर दें, तो आपको मिल जाएगा mg, g, तो rho into g जो होगा, rho into g होगा, यह mass flow rate into g, rho into g जो होता है, इसको हम weight density बोलते है, weight density, rho into g को weight density बोलते है, w into q, तो w into q is the weight, अब क्यों जानते हैं area into velocity होता है, तो wav, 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 with the weight of water flowing through the pipe per second, wav, अगर हम बात कर रहे हैं, तो pipe के inlet में, जो heat available था, वो heat था h, pipe के inlet में, जो heat available था, वो heat था h, friction से loss हो गया, वो है hf, जो loss due to friction, वो है hf, then the net heat of water available at the point b, point b में, अगर यह point a था, और यह point b था, तो यहाँ पर heat available था h, तो यहाँ पर कितना available होता h में से, friction जो heat loss होता है, यहाँ पर, उसको minus कर देंगे, तो heat available hf at this point, तो efficiency अगर बात करेंगे, तो efficiency जो होगा h minus hf upon h, h minus hf upon h, जो होगा frequency होगा आपका, लेकिन अगर power का हम बात करें, frequency का नहीं power का बात करें, efficiency का नहीं power का बात करें, तो power क्या होता है, पहले से हमको mg weight तो पता है, अगर h से multiply कर देंगे, तो mg h, energy मिल जाएगा, तो energy मिल जाएगा, और energy upon time जो होता है, energy upon time जो होता है, तो power होता है, तो पहले से mass flow rate पता था, m.g into h, तो ये जूबिल आपको power मिला, power को kilowatt में convert करना है, तो watt में मिला, kilowatt में convert करना, that means thousand जभागा, divide करना होगा, तो kilowatt में मिल जाएगा आपको, now, अगर हम बात करें hf, तो head loss due to friction होता है, Darcy का friction factors is this much, rho a v, rho g, a into v, a into v q, discharge के जगर लिखे हैं, v को अंदर multiply की, that means this power, अब this power is to be maximum, कब होगा ये maximum, जब इसको हम differentiate करेंगे with volume, with velocity, with velocity अगर हम differentiate करेंगे, क्योंकि ये है area into velocity, with velocity, अगर हम इसको differentiate करें, 0 को बाराब करेंगा, तो हमको condition देगा कि maximum, maximum power cup transmit होगा, तो condition finally हमको जो मिलता है, hf is equal to h upon 3, ये hf is equal to h upon 3, ये condition है, लेकिन power का अगर हम बात करें, तो power जो maximum देगा, वो power केतना देगा, तो power देगा, h minus hf upon h, क्योंकि कुछी pipe के inlet में जो head available है, हो h है, यहां से यहां तो जो loss हो रहा है, वो hf है, तो output में जो energy available है, हो h minus hf है, तो output upon input, जो होगा, वो efficiency होता है, तो efficiency भी पूछा जा रहा है आप से, और कितना total head available था, अगर loss of head, loss of head due to friction, loss of head due to friction is equal to 6 meter, अगर यह 6 meter है, तो h कितना होगा, तो h equal to 6 into 3, 18, तो यहां 18, और if head इतना है, तो efficiency कितना होगा, efficiency h minus hf upon h, this is the efficiency. Next question है, question of 471, कह रहा है, dimensionalist group formed with variable density, angular velocity omega, and dynamic viscosity mu, and deep with the characteristic diameter, तो इसमें dimension, next question है, question of 471, कह रहा है, dimensionalist group formed with variable density, angular velocity omega, and dynamic viscosity mu, and deep with the characteristic diameter, तो इसमें dimension, तो यहां पर 4 option दिया हुआ है, हर एक को आपको चेक करना होगा, इस particular कि इसमें कौन सा dimensionless है, क्योंकि हर एक dimensionless number को याद रखना रहा सा मुस्कील है, तो आपको चेक करके देखिए, तो option number B जो दीखेगा, वो dimensionless number है, तो अगर ऐसे भी, अगर आपको यह नॉट्स number पता है, तो यह नॉट्स number होता है क्या, रो VD by mu, और V is equal तुम जानते हैं, R into omega होता है, R into omega होता है, तो यहां B के जगह हम अगर R into omega put कर दें, तो रो into R into omega into D by mu, तो एक मीटर में आएगा, एक मीटर में आएगा, तो rho meter square, density का केजी पर meter cube, ओमेगा जो होता है, वो होता है, revolution per minute, revolution per second भी कर सकते हैं तो पर second में आएगा, mu के जो dimension होगा, वो dining viscosity का dimension आप Newton's law of viscosity से निकाल सकते हैं, जो कि क्या होता है, Newton's second per meter square होता है, तो आप सब को put करके देखिए, तो आपको जो भी यहां, ऐसे भी Reynolds number जो होता है, वो dimensionless number है, तो आप put भी कीजिएगा, तो Reynolds number का भिलूप, जो भी dimensionless ही मिलेगा आपको इसमें, तो option number B जो दिख रहा है हमको, वो correct दिख रहा है, next, next question है, which of the following terms relate to the floating body, floating body के बारे में हम कब वो stable होता है, कब वो unstable होता है, यह हम बता चुके हैं, फिलाल अब एक बात recapitulate करते हैं, कि G अगर नीचे हो, M से, तो यह stable condition है, अगर G उपर है और M नीचे है, तो यह unstable condition है, और G और M दोनों coincide कर रहा है, तो यह neutral equilibrium है, को, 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 को point करता है, तो G और M जो coincide करता है, G और M coincide तो यह neutral equilibrium, G is above M, G is above M, that means unstable, unstable, G is below M, मतलब stable, और Bion force is greater than weight, Bion force is greater than weight है, तो यह floating body, तो ऐसा जो option देख रहा है, आपको, वो correct है, तो ऐसा जो option है, वो आपको, G और M coincide, मतलब कि यह neutral, मतलब 2 B का 4, B का 4, इसको देख लिजए, Now question number 473, for fully developed laminar flow through a pipe, the volumetric flow is given by, volumetric flow rate, मतलब discharge कितना हो आया था, विजए pipe के through flow करवाया थे, तो discharge कितना आथा है, तो यह है, हाइगन पॉजज़ी flow equation का, equation में, यह derivation है, चुकि हम लोग polar coordinate नहीं यूज किये थे, हम लोग simple तरीके से उसको solve किये थे, जैसे book में यूज किया था, तो इसलिए, उसको थोड़ा सा देखना है, इसमें जो discharge आया था, वो discharge मेरा यह था, पाई R square by 2 into VC, अब VC का भेलू जो हम पहले देख चुके है, डेल्टा P D square by 16 mu L, यह already हम कर शुके हैं, तो इस diameter को radius को form में हम लिखें, तो diameter के जगा हम क्या लिखेंगे, diameter के जगा हम लिखेंगे 2R, तो 2R अगर हम लिखेंगे, तो इस के जगा पर हम लिखेंगे, 2 का square 4 R square, तो 16 to 32, 4 से cancel out होगा, मतलो 8 denominator में 8 mu L मिला, हमको denominator में उपर में क्या मिला, pi R to the power 4, delta P by L, तो यहां जो एक प्रिशन मिला, तो pi R 4, delta P by delta Z, L के जगा delta Z by 8 mu, यह मेरा final expression जो मिला, वो ध्यान में रखिएगा, option number यह,